आज हम एक कटोरी पोहे से ढेर सारा स्नैक बनाएँगे और भी घर के बेसिक सामानों के साथ बन के तैयार हो जाता है। तो प्लीज़ दोस्तों, अगर मेरी वीडियो पसंद है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कैसी लगी वीडियो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं एक कटोरी poha ली हूँ, इसको मैं एक बाउल में डालूँगी और यहाँ पर मैं एक कप पानी ली थी, इसमें पानी डालकर अच्छे से मल कर धो लेना है। दो तीन पानी से हमें यह धोना है चूरे को। इसके बाद इसे मैं भिगोने के लिए छोड़ दूँगी, थोड़ी देर के फूलने के लिए छोड़ दूँगी। देखिए हमारा चूरा फूल चुका है, इसे मैं दो मिनट के लिए रखी थी। चूरा हमारा फूल चुका है, इसे मैं बड़े वाले बाउल में ट्रांसफ़र कर दूँगी। चूरा हमारा एकदम नरम हो चुका है, एकदम फूल चुका है, तभी हमारा जो स्नैक है तभी अच्छे से बनेगा। यहाँ पर मैं एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, आप चाहे तो अपनी मनपसंद की सब्जियाँ डाल सकते हैं। यहीं पर हम छः उबले हुए आलू लिए थे, मैश करके डाल देंगे। दो हरी मिर्च डाल देंगे काट कर। यहीं पर मैं चटपटा बनाने के लिए मसाला डालूँगी, आमचूर पाउडर डालूँगी आधा चम्मच, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्चा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छे से मिलाना है हमें। आप चाहें तो यहाँ पर हरी सब्जियाँ भी डाल सकते हैं, पनीर भी डाल सकते हैं, आपके ऊपर है। सारे सब्जियों को, मसाले को अच्छे से मिलाने के बाद हमें यहाँ पर बैटर तैयार कर लेना है। बैटर हमारा तैयार हो चुका है और हाथ में तेल लगाना है और थोड़ा सा बैटर लेना है हाथ में और इसे अच्छे से दबाकर रोल कर लेना है। आप चाहें तो आप अपने मन चाहे पसंद में बना सकते हैं, आप चाहे तो इसे टिक्की के जैसे भी बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। इस तरह की अगर recipe पर बनाएँगे तो बच्चों लोग को भी ज़्यादा पसंद आएगा और बच्चों लोग भी लंच बॉक्स में आप दे सकते हैं। देखिए एक स्नैक पर मैं बनाकर दिखा दी हूँ आपको। सारे स्नैक को ऐसे ही मैं बना लेना है, अच्छे से रोल कर लेना है हाथ से। देखिए इतने अच्छे से बन के तैयार हो चुका है हमारा स्नैक। अब इसे प्लेट में रख लूँगी। यहीं पर हम दो चम्मच अरारोट पाउडर ली थी इसमें कोट करने के लिए। आप चाहते हैं यहाँ पर ब्रेड क्रम्स भी ले सकते हैं, उससे भी अच्छा बनता है। यहाँ पर मैं दो चम्मच अरारोट पाउडर ली थी, इसमें इस एक स्नैक लूँगी और इसे अच्छे से कोट कर लूँगी। सारे स्नैक को अच्छे से इसमें हमें कोट कर लेना है, तभी हमारा जो जब इसे हम फ्राई करेंगे तभी एक क्रिस्पी बन के निकलेगा। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, आप चाहे तो इसे वैसे भी फ्राई कर सकते हैं। इस तरीके बाकी करेंगे फ्राई बहुत अच्छा बन के तैयार होता है, क्रिस्पी बनता है। तो देखिए सारे स्नैक को मैं कोट कर ली हूँ रोट पाउडर में। अब इसे मैं फ्राई करने के लिए चलती हूँ। गैस पर मैं कढ़ाई रख दी थी, उसमें तेल डाल दी थी। तेल गर्म हो चुका है, यहीं पर मैं एक एक कर स्नैक डाल दूंगी। अब इसे मैं थोड़ी देर के बाद पलटना है। तो देखिए कि इतना अच्छे से आप चाहते अगर इसे फ्राई करना नहीं चाहते तो आप इसे तवे पर सेक कर भी खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। और ये पोहे से बना है तो हेल्दी भी है और जल्दी से भी बन भी जाता है।
तब मैं यहाँ पर मैं फ्राई करना है, दोनों तरफ़ से अच्छे से इसे ब्राउन कर लेना है, अच्छे से पका लेना है। आप चाहे तो इसे घर पर अगर मेहमान आते हैं तो उनको भी आप बना कर खिला सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। आप चाहे इन्हें बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। इसमें आलू पड़ा है तो बच्चों लोग को भी ज़्यादा पसंद आता है। तो आप चाहे इसे दोपहर को, शाम को, सुबह को, किसी भी समय आप इसे बनाकर खा सकते हैं। आप चाहे तो इसे ऐसे ही रोल करके फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं दो दिन के लिए, ख़राब भी नहीं होगा। देखिए यहाँ पे मैं फ्राई कर चुकी हूँ और इसे बड़े वाले छन्नी से निकाल लूँगी ताकि जो इसका तेल है अच्छे से निकल जाए। और इसे हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। सारे स्नैक को ऐसे ही हमें फ्राई करके एक प्लेट में निकाल लेना है। आप सर्व करने के लिए तैयार है। आप इसे चटनी के साथ, लाल चटनी के साथ चाहे तीखी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो इस तरीके की अगर recipe फॉलो करना चाहते हो तो मेरी वीडियो को ज़रूर देखिए और लाइक करिए और कमेंट भी करिएगा। और चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं। इतनी अच्छी से बन के तैयार होता है। तो चलिए नेक्स्ट।